दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना channel I N D Hindi tech में। आप लोगों को पता होगा कि बैंक ऑफ बड़ौदा की एम कनेक्ट मोबाइल एप्लीकेशन हो गया bob world, और bob world में आपको तीन प्रकार के नया सेविंग्स अकाउंट देखने को मिलेगा और आप जो है आसानी से घर बैठे इस अकाउंट को खोल सकते हैं। आपको ब्रांच विजिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ओटीपी के माध्यम से अकाउंट को खोलना है और वीडियो कॉल के माध्यम से अपने अकाउंट की फुल केवाईसी कंप्लीट कर लेनी है। आपको इसमें पूरा के पूरा फैसिलिटी दिखाई देंगे, जैसे डेबिट कार्ड से संबंधित, यूपीआई से संबंधित और जितने भी फीचर्स है वो सारा आपको दिखाई देंगे। इस एप्लीकेशन में एक्सेस करने को मिलेगा। तीन प्रकार के अकाउंट लॉन्च किए गए हैं। डिजिटल अकाउंट जो कि आप देख सकते हैं, B three plus account, B three edge account और बी थ्री अल्ट्रा अकाउंट। यहाँ पर बी थ्री प्लस अकाउंट है जो जीरो बैलेंस अकाउंट है। बी थ्री एज अकाउंट है, इसमें आपको क्वार्टर एवरेज बैलेंस यानी कि आपको प्रत्येक तीन महीना पर चेक किया जाएगा। आपके अकाउंट में पच्चीस हज़ार रुपया होना चाहिए। बी थ्री अल्ट्रा अकाउंट में पचास हज़ार रुपया क्वार्टर एवरेज बैलेंस के रूप में मेंटेन करके चलना पड़ेगा। चलिए इसके बारे में जो डिटेल दिया गया है इसके अकॉर्डिंग हम आपको अच्छे से समझा देते हैं। यहाँ पर बेनिफिट के बारे में बताया गया है। बेनिफिट में ये बताया गया है कि आप इस अकाउंट को डिजिटली तरीका से खोल सकेंगे और वीडियो केवाईसी के माध्यम से अपना अकाउंट खोलकर केवाईसी कंप्लीट करवा सकते हैं। इसके बाद आपको इसमें ओटीटी बेनिफिट भी मिलते हैं। इसके साथ ही आपको अकाउंट में इंस्टेंट वर्चुअल डेबिट कार्ड दे दिया जाता है। ये तीन प्रकार के अकाउंट है जिसमें आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलेंगे इंस्टेंट में जैसे ही आप अकाउंट खोलेंगे। उसके बाद यहाँ पर ब्रांच विजिट नॉट रिक्वायर्ड यानी ब्रांच विजिट करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और इसके साथ ही बताया गया है कि फूड, ई कॉमर्स और शॉपिंग वगैरह पर आपको ऑफर मिलेंगे और यदि आप ट्रेवल, शॉपिंग या मर्चेंडाइज पर ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको इसके बदले में रिवार्ड भी दिया जाएगा। यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशन भी इसका है, वो भी आप देख लीजिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं जीरो बैलेंस अकाउंट के बारे में। वी थ्री प्लस अकाउंट जो एक जीरो बैलेंस अकाउंट है, इसमें इनिशियल फंडिंग यानी जब आप अकाउंट ओपन करते हैं उस समय अगर आप फंडिंग करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। यहाँ पर फंडिंग में जीरो टू चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया बताई गई है, यानी कि अगर आप फंडिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो नहीं भी कर सकते हैं। जीरो रुपया से लेकर चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया तक आप इनिशियल फंडिंग इसमें कर सकते हैं। क्वार्टर एवरेज बैलेंस नील है, यानी कि यह एक जीरो बैलेंस अकाउंट है, इसमें आपको एवरेज बैलेंस मेंटेन करके चलने की जरूरत नहीं पड़ेगा। इसमें जो डेबिट कार्ड आपको मिलते हैं वो वीज़ा क्लासिक डेबिट कार्ड मिलते हैं और इरोज नाउ की कम्प्लीमेंट्री सिक्स मंथ की सब्सक्रिप्शंस आपको बिल्कुल फ्री में दे दिया जाता है। नीचे में एलिजिबिलिटी के बारे में बताया गया है, जिसमें बताया गया है कि minimum spend five hundred rupees in the first thirty days of account opening, यानी कि अकाउंट ओपन करते हैं उसके 30 दिन के अंदर आपको पाँच सौ रुपया का स्पेंड कर लेनी है कम से कम, तब जाकर आपका अकाउंट वगैरह एक्टिवेट रह पाएगा और इसके अंतर्गत आप लोगों की अकाउंट चालू रहेगी। उसके बाद we three as account के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें इनिशियल फंडिंग पच्चीस हज़ार रुपया से लेकर उनचास हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया तक किया जा सकता है। इसमें क्वार्टर एवरेज बैलेंस पच्चीस हज़ार रुपया मेंटेन करने की जरूरत पड़ेगा। यहाँ पर जो जीरो बैलेंस अकाउंट है इससे थोड़ा सा ज़्यादा फैसिलिटी आपको we three as account में देखने को मिलेगा, लेकिन क्वार्टर एवरेज बैलेंस आपको पच्चीस हज़ार रुपया मेंटेन करके चलना पड़ेगा। Debit card variant Visa platinum debit card आपको इसमें मिलेंगे, हालांकि जीरो बैलेंस अकाउंट में क्लासिक और इसमें आपको प्लैटिनम कार्ड मिलेंगे। ऑफर अमेजॉन प्राइम मिलेगा जो कि सिक्स मंथ की कम्प्लीमेंट्री सब्सक्रिप्शंस आपको मिलेंगे। एलिजिबिलिटी में बताया गया है कि आपको एक हज़ार रुपया फर्स्ट थर्टी डेज के अंदर अकाउंट जब ओपन करती हैं उसके तीस दिन के अंदर आपको स्पेंड कर लेनी है। उसके बाद है B3 ultra account, जिसमें इनिशियल फंडिंग पचास हज़ार और इससे ऊपर आप कर सकते हैं जब आप अकाउंट खोलेंगे, और क्वार्टर एवरेज बैलेंस आपको पचास हज़ार रुपया मेंटेन करके चलना पड़ेगा। और डेबिट कार्ड के वेरिएंट के बारे में बताया गया है, वीज़ा वेरिएंट मिलेगा, वीज़ा कार्ड की वेरिएंट, और यहाँ पर अमेजॉन प्राइम आपको बारह मंथ की सब्सक्रिप्शंस मिलेंगे, टाइम्स प्राइम कम्प्लीमेंट्री बारह मंथ सब्सक्रिप्शंस लिखी गई हैं। एलिजिबिलिटी के बारे में बताया गया, मिनिमम पंद्रह सौ रुपया अकाउंट खोलते हैं उसके फर्स्ट थर्टी डेज के अंदर आपको स्पेंड कर लेनी है। तो ये तीन प्रकार के अकाउंट है। हालांकि हम लोग ज़्यादा फोकस करते हैं जीरो बैलेंस अकाउंट पर, तो हम लोगों के लिए we three plus account सही है, एक जीरो बैलेंस अकाउंट है और वीज़ा क्लासिक कार्ड मिलते हैं। तीनों में आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड की फैसिलिटी मिल जाती है। नीचे में एफ ए क्यू दिया गया है जिसे आप चाहे तो आसानी से रीड कर पाएंगे। अकाउंट आप तभी खोल सकते हैं जब आप इंडिविजुअल इंडिया है और यहाँ पर आपका उम्र 18 वर्ष से ऊपर है, तभी आप इस अकाउंट को खोल सकते हैं। 18 वर्ष से नीचे माइनर अकाउंट में इस अकाउंट को नहीं खोल सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी पड़ेगा ओरिजिनल पैन कार्ड की, ओरिजिनल आधार कार्ड की, मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ रजिस्टर्ड होना चाहिए, वैलिड ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगा। इसके साथ ही mobile banking application M connect plus, यानी कि एम कनेक्ट प्लस ये तो लिखा गया है, लेकिन अब ये हो गया है bob world. तो bob world आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पर वीडियो केवाईसी की प्रोसेस बताया गया है। वीडियो केवाईसी के वक्त ओरिजिनल पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए, ओरिजिनल आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। इसके साथ ही आपको एक रूम में जो साफा वाला रूम होगा जिसका बैकग्राउंड वाइट होगा, आपका बढ़िया से वहाँ पर वीडियो और फोटो आए उस रूम में आपको रहना होगा। उसमें लाइटिंग वगैरह की व्यवस्था अच्छा होना चाहिए। अगर आप यहाँ पर लैपटॉप या फिर मोबाइल फ़ोन या फिर जिस डिवाइस से वीडियो कॉल के लिए रिक्वेस्ट डालते हैं उसमें आपको डिवाइस की लोकेशन इनेबल करनी होगी। उसके बाद कैमरा और माइक्रोफोन की अनुमति देना पड़ेगा और उसके बाद ब्लैक या ब्लू पेन की आपको यहाँ पर जुगाड़ करके रखना पड़ेगा और वाइट शीट पेपर आपको अपने पास रखना होगा। वीडियो केवाईसी के दौरान आपसे उसी पर सिग्नेचर कराया जाएगा और जब एक बार वीडियो केवाईसी आपका कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद अकाउंट की फुल केवाईसी कर दिया जाएगा। वीडियो केवाईसी का टाइमिंग सुबह के 10 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक बताई गई है, हॉलीडे को छोड़कर, बैंक हॉलीडे को छोड़कर। इसके साथ ही तीनों अकाउंट के डिटेल यहाँ पर बताया गया है। सबसे पहले B3 plus account के बारे में बताया गया, मिनिमम इनिशियल फंडिंग कोई नहीं करना, लेकिन B3 edge account में पच्चीस हज़ार रुपया कम से कम करना है और B3 ultra account में पचास हज़ार रुपया कम से कम इनिशियल फंडिंग करना है। उसके बाद मिनिमम क्वार्टर एवरेज बैलेंस के बारे में तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। अगर आप पैसे मेंटेन नहीं करते हैं क्वार्टरली तो यहाँ पर B3 plus account में कोई चार्ज नहीं है, लेकिन यहाँ पर B3 edge account में डेढ़ सौ रुपया प्लस जीएसटी की चार्ज है और B3 ultra account में पाँच सौ रुपया प्लस जीएसटी की चार्ज है। तो यहाँ पर B3 plus account जो है हम गरीबों के लिए है और B3 edge account जो है थोड़े से पैसे वालों के लिए है और B3 ultra account जो है थोड़ा सा अमीर ज़्यादों के लिए है। मैं ऐसे ही बोल दिया हूँ, अगर आपको इस बात की बुरा लगे तो माफ़ करिएगा। यहाँ पर B3 plus account में वीज़ा क्लासिक डेबिट कार्ड मिलेंगे, जहाँ पर फ़ी के बारे में बताया गया है कि free for one year thereafter chargeable डेढ़ सौ रुपया प्लस टैक्सेस, यानी कि फर्स्ट ईयर के लिए फ्री है और उसके बाद यहाँ पर डेढ़ सौ रुपया प्लस टैक्स जो है चार्ज किया जाएगा। उसके बाद transactions limit V three plus account की पच्चीस हज़ार रुपया per day ATM withdrawal limit और पचास हज़ार रुपया पर डे ऑनलाइन स्पेंड आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर V three edge account, V three ultra account और V3 plus account तीनों में एक ही रूल है, अनलिमिटेड फ्री ट्रांजैक्शन आप कर सकते हैं किसी भी बैंक ऑफ बड़ौदा के एटीएम से इंडिया में कहीं भी। अदर बैंक के एटीएम से तीन कम्प्लीमेंट्री एटीएम विड्रोवल आपको फ्री मिलते हैं और मेट्रो सेंटर पर जो कि यहाँ पर बताई गई है तीन और यहाँ पर पाँच कम्प्लीमेंट्री नॉन मेट्रो सेंटर पर आपको फ्री मिलते हैं। इसके साथ ही V3 edge account की लिमिट के बारे में बात करें डेबिट कार्ड की, तो वीज़ा प्लेटिनम कार्ड मिलते हैं फर्स्ट ईयर के लिए, इसमें भी फ्री है। उसके बाद ढाई सौ रुपया प्लस टैक्सेस लगेंगे और ट्रांजैक्शंस लिमिट के बारे में बात करें तो पचास हज़ार रुपया पर डे के तौर पर एटीएम से विड्रोवल किया जा सकता है, दो लाख रुपया तक पर डे ऑनलाइन स्पेंड किया जा सकता है इससे। यहाँ पर V3 ultra account के बारे में बात करें तो यहाँ पर पहले साल के लिए किसी भी प्रकार की चार्जेस नहीं है डेबिट कार्ड की। उसके बाद नेक्स्ट ईयर से ढाई सौ रुपया प्लस टैक्सेस लगेंगे और इसमें भी लिमिट वही मिलेंगे जो आपको एज अकाउंट में मिल रहे हैं, पचास हज़ार पर डे के अनुसार से एटीएम विड्रोवल और दो लाख रुपया पर डे के अनुसार से ऑनलाइन स्पेंड की मौका आपको मिल रही है।
अगर हम चेकबुक के बारे में बात करें तो इस अकाउंट में चेकबुक की फैसिलिटी आपको नहीं मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है no chequebook facility is not available for this account, यानी इस अकाउंट में चेकबुक की फैसिलिटी आपको नहीं मिलेंगी। यहीं पर ट्रांजैक्शन लिमिट के बारे में बात करें तो ट्रांजैक्शन लिमिट कुछ इस प्रकार से बताई गई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। कैश ऑन मोबाइल की transaction limit minimum amount पर ट्रांजेक्शन बताई गई है हंड्रेड, मैक्सिमम अमाउंट पर ट्रांजेक्शन पाँच हज़ार रुपया बताई गई है और मैक्सिमम अमाउंट पर डे यहाँ पर पाँच हज़ार रुपया बताई गई है। इसके साथ मैक्सिमम अमाउंट पर वीक दस हज़ार रुपया, मैक्सिमम अमाउंट पर मंथ पच्चीस हज़ार और maximum number of transactions per day बीस बताई गई है। उसके बाद फंड ट्रांसफर सेल्फ लिंक्ड में भी आप देख सकते हैं, तो इसका स्क्रीनशॉट आप कर लीजिएगा ताकि अच्छे से आप पढ़ पाए। एक एक बताने लगे तो वीडियो और ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पर सारा देख लीजिएगा, जैसे N E F T, I M P S की जो ट्रांसफ़र फंड ट्रांसफ़र की सुविधा है उसमें आपको किस तरह के लिमिट मिलते हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट की सुविधा आपको मिलती है वो भी आप यहाँ पर देख लीजिएगा। यहाँ पर पर डे ट्रांजैक्शंस लिमिट जो दिया गया है वो सभी में बीस दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर एफ ए क्यू इसका बहुत बड़ा है, अगर एक एक बातें बताने लगे तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए आप यहाँ पर एफ ए क्यू चाहे तो रीड कर सकते हैं। आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि इसमें क्रेडिट कार्ड मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। हम आपको बता दें कि क्रेडिट कार्ड जो है बिना अकाउंट के भी मिल जाता है, इसलिए आपको टेंशन लेने की, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर इसके बारे में डिटेल में बताई गई है कि यहाँ पर सब्सक्रिप्शन जो मिलते हैं उसका वैल्यू क्या होता है, ये चीज़ें आप देख लीजिएगा। चलिए थोड़ा सा बता देते हैं अकाउंट ओपन आप कैसे कर सकते हैं। हालांकि अकाउंट ओपनिंग का पूरा डिटेल में बताने लगे तो ऐसे ही वीडियो लंबा हो गया है, थोड़ा सा और वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं सोचता हूं कि पार्ट टू में उसका मैं रख दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप लोग चेक करते रहिएगा। अगर आप वीडियो देर से देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप अगर कुछ दिन बाद देख रहे हैं वीडियो को तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा अकाउंट ओपनिंग का, आप अकाउंट खोल सकेंगे। ऐसे सेल्फ भी अकाउंट खोल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। लेकिन फिर भी आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा तो मैं बहुत जल्द अकाउंट ओपनिंग का वीडियो आपके सामने लेकर दे दूंगा। तो दोस्तों ये है bob world application जो कि प्ले स्टोर पर आपको काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करके उसके बाद ओपन करना रहेगा। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार की इंटरफेस नज़र आएंगे। यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है और उसके बाद प्रोसीड बटन पर क्लिक करना है। प्रोसीड बटन पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार के इंटरफेस नज़र आएंगे और गेट स्टार्टेड पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर में open a digital savings account की ऑप्शन नजर आएंगे, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद लोकेशन को अलाउ करना है सेटिंग में जाकर।
लोकेशन अनुमति देने के बाद यहाँ पर open a digital saving account पर क्लिक करना है। अब आपके सामने इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। यहाँ पर चार स्टेप में आपका अकाउंट खुलेगा। इंस्टेंट वेरिफिकेशन वाया पैन और आधार बताई गई है, पेपरलेस यहाँ पर होगा। उसके बाद केवाईसी वीडियो कॉल से होगा और फंडिंग की ऑप्शन नजर आएंगे। यहाँ पर तीन प्रकार के अकाउंट दिखाई देंगे जिसके बारे में मैंने आपको बताया। अगर B3 plus account खोलना है, एक्सप्लोर बेनिफिट के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर इसका बेनिफिट बताया गया, जैसे ऑनलाइन आप इसे खोल सकते हैं। यह एक zero balance account है, नो हिडन कॉस्ट यानी किसी भी प्रकार की हिडन कॉस्ट नहीं है। क्वार्टर एवरेज बैलेंस कोई मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपको मोबाइल बैंकिंग एक्सेस करने की ऑप्शन मिल जाती है, यानी bob world एप्लीकेशन को एक्सेस कर पाएंगे, इंटरनेट बैंकिंग भी एक्सेस कर पाएंगे। Visa classic, virtual debit card और फिजिकल डेबिट कार्ड भी आपको मिल जाएंगे। उसके बाद यूपीआई फंड ट्रांसफ़र वगैरह की फैसिलिटी, जहां पर फ्री आईएमपीएस, एनईएफटी, आरटीजीएस ट्रांजैक्शंस बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। ट्रांजैक्शंस करने की ऑप्शन और उसके बाद इरोज नाउ की तो मैंने आपको सब्सक्रिप्शंस बता ही दिया। नो मोर पर क्लिक करके इसके बारे में अधिक जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं यहाँ से भी, जो कि यहाँ पर उसी वेबसाइट पर लेकर जाएगा जो मैंने आपको बताया। यहाँ पर नीचे में अप्लाई नाउ की ऑप्शन, अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर इस प्रकार के इंटरफेस नजर आएंगे। चार स्टेप यहाँ पर बताया गया। यहाँ पर आपको ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर दर्ज करना है। वह मोबाइल नंबर आप दर्ज करिए जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है। उसके बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई करना पड़ेगा। उसके बाद आप माइनर नहीं हो ये चीज़ें बताना पड़ेगा। आप यहाँ पर आपका जो रेसिडेंटल है वो इंडियन है। उसके बाद ये सारा में आपको टिक करना है, ठीक है। टिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है टिक करके उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपना अकाउंट खोलने की प्रक्रिया शुरू करती हैं। तो आप यहाँ से अपना अकाउंट काफ़ी आसानी से खोल सकते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया है, इसके लिए मैं आपको इसके आगे नहीं बता पाऊंगा क्योंकि आप लोग बोर हो गए होंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर बताऊंगा, आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे तो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करिए। इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।